मैं हूं Harish Verma, bureau chief of Palghar district, और आज हम आए हैं महागांव में इनक्रोप पावर ट्रांस प्राइवेट लिमिटेड में, जिसका प्लॉट नंबर है 240 567 गांव वारागड़े पोईसर महागांव रोड में। और आज हम इनक्रोप कंपनी में हैं, जहां पे कुछ मजदूर लोगों ने धरना किया है बहुजन जनरल कामगार यूनियन के द्वारा। तो आज हम उनसे पूछेंगे कि उनको क्या तकलीफ़ है, किस तरीके का तकलीफ़ है कि उनको यूनियन करना पड़ा। तो आप बताइए क्या क्या कहना है आप लोगों का?
मैं आपको बता दूं कि हमने 2020 में हमने एक काम चालू किया था इनक्रोप के तरफ से।
हाँ। बरोबर।
और इनक्रोप वाले ने पूरे लॉकडाउन में हमसे काम करवाया और मजदूरों को एक रुपया न देते हुए उन्होंने हमारा काम बिना बताए बंद कर दिया। और हमारे काफ़ी पैसे फंसे हुए हैं। जिसने काम लिया था, जो ठेकेदार ने, उस ठेकेदार की कंपनी का नाम है जय माता दी इंटरप्राइजेस, उसके थ्रू काम लिया गया था इनक्रोप से। और जब हमने काम करके दिया तो उसके बाद बोला गया, हाँ, उसके बाद उसने बोला कि हम आपके पैसे दे देंगे, आप आ, काम करो। हमने जब काम किया, पूरे महीने काम कर दिए, दो तीन महीने हमने कंटिन्यू काम किए, पूरे लॉकडाउन में काम किया हमने। और उसके अंदर में फिर बाद में उन्होंने एक रुपया एक एक रुपया भी नहीं दिए। साइड पे हम थे जे एस डब्ल्यू में पनवेल में, वहाँ से उन्होंने फिर बोला अपने अपने आप घर चले जाओ, हम आपके पैसे दे देंगे, आपके ठेकेदार को आपका ठेकेदार दे देगा। बट उन्होंने नहीं दिया। फिर उन्होंने आ, सारे लड़के लोग ने ठेकेदार के घर पे गए और ठेकेदार को पकड़ा और उसको बोला कि आप हमारे पैसे दे दो। फिर मारने वारने की धमकी दी, केस वेस की धमकी दी, तो ठेकेदार ने ब्याज पे पैसे ले करके और कुछ साढ़े तीन लाख रुपया उन्होंने उनकी पेमेंट बांटी। और उस टाइम से हम कंपनी को फॉलोअप कर रहे हैं कि हमारे पैसे दे दो, पैसे दे दो, लेकिन कंपनी ने नहीं दिया। इसके लिए हमने क्या किया, अभी ये कामगार यूनियन का हमने सहारा लिया और पुलिस चौकी में भी हमने उनके खिलाफ लेटर डाला था, बट कोई हमको ये नहीं मिली, न्याय नहीं मिली। तो हमने फिर बाद में आज हमने धरने का निर्णय लिया और हम धरने पे आज आके बैठ गए कि हमारी जो भी है मांगे, हमारी जो पैसे हैं वो हमें मिल जाए, हमें न्याय दिया जाए, न्याय दिया जाए।
अच्छा, तो ये आपका कितने लोगों का पेमेंट बाकी है?
करीबन 25 से 26 लोगों का पेमेंट है।
पेमेंट का अमाउंट क्या होगा?
ये साढ़े तीन लाख के करीब।
तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि साढ़े तीन लाख रुपए आज के दौर में जो लॉकडाउन का समय चल रहा है उसके लिए बहुत बड़ी रकम है। और ये जो मज़दूर हैं उनका वो कैसा घर चलाना है, उनको ब्याज पे घर पैसा लेके कैसे कैसे अपना घर चला रहे हैं। आप देख सकते हैं कि कितने परेशानी में ये लोग हैं, जिसके कारण इनको धरना करना पड़ा है। और जहाँ तक खबर मिल रही है कि यहाँ के जो मालिक हैं इनक्रोप के, वो बात करने को तैयार भी नहीं है। राहुल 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 नवल जी बात करने के लिए तैयार भी नहीं है।
नवल।
ये सुबह से धरना दे रहे हैं। अभी देखते हैं इनका धरना कितने दिनों तक चलता है और कब तक इनको न्याय मिलता है। आपका कहना क्या कहना है? आपका नाम क्या है?
मेरा नाम धीरज, मैं बहुजन कामगार यूनियन का महासचिव सह सचिव हूँ, सलाहकार। मैं आप सभी को ये बताना चाहता हूँ कि जो हमारे देश में कोरोना महामारी चल रही थी, उससे निपटने के लिए जो गवर्नमेंट ने हमें फैसिलिटी दी, अभी तक वो फैसिलिटी हमें इन कंपनियों से कभी नहीं मिली। जो मज़दूर बेचारे यूपी बिहार से आए हुए लोग थे, उन्हें इतनी तकलीफ़ सह के जानी पड़े अपने घर पे, अपने निवास पे। उस उस वक्त भी ये कंपनी जो इंक्रोप इंक्रोप power transport private limited company है, उस टाइम भी ठेकेदार को इतनी तकलीफ़ें झेलनी पड़ी कि ये कंपनी हाथ पे हाथ बैठे बैठी थी। आज मैं आप लोग के बहुजन कामगार यूनियन के माध्यम से ये बताना चाहता हूँ कि अगर हमें इंक्रो प्राइवेट लिमिटेड से न्याय नहीं मिला तो ये धरना यहाँ भी रहेगा, आगे भी चलेगी और हम तब तक बैठे रहेंगे।
न्याय नहीं मिला। और
इसीलिए हम ये बता देना चाहते हैं कि ये जो गरीब कॉन्ट्रैक्टर होते हैं, ठेकेदार होते हैं, ये मज़दूर भी लाते हैं बेचारे और इन्हें भी पैसा और कोई फैसिलिटी ये इन कंपनियों से नहीं मिलती है जो गवर्नमेंट थ्रू मिलनी चाहिए। और ये यहाँ ये कंपनी ऐसी है कि पूरे इंडिया में इनका काम चल रहा है, जहाँ पे ठेकेदार जे एस डब्ल्यू में काम करते थे, डोलवी में, वहाँ से भी उनको निकाल दिया गया, काम भी छुड़ा दिया गया, क्योंकि लॉक ये बोला गया था कि जहाँ पे जहाँ पे वर्कर है उनको पूरी सुविधा मिले, उनको खाने पीने रहने की तकलीफ़ें ना हो। उस वक्त भी ये कंपनी ने इनको दगाबाजी से इनको निकाल दिया। इसके लिए हम मज़दूरों के साथ हैं और गरीबों के साथ रहेंगे। इसी के साथ मैं आप लोग को धन्यवाद बोलता हूँ।
और जब हमने आज तो हमने धरना लगाया है, अगर जो हमें जरेगी तो हम कल इनके गेट भी बंद करेंगे, क्योंकि जब बाहर के मजदूर इनके नहीं जाएंगे, अंदर के मजदूर इनके बाहर नहीं आएंगे, इनके काम कैसे चलेंगे? जब इनका लॉस होगा तभी इन्हें समझ में आएगी कि मजदूर की ताकत क्या होती है। ये आज हम हम इनको काम करके देते हैं, हम हथौड़ी बजा करके देते हैं, कंधे पे हम लोखंड उठा करके ढो करके देते हैं, तब इनके घर में रोटियां पलती है। तो हमारा पेट कौन देखेगा, हमारी रोटी को कौन देखेगा? ये लोग तो अपना हमारे पैसे लेकर के राज कर रहे हैं। ये महलों में रहते हैं, हम झोपड़ी में रहते हैं, तो हमें न्याय चाहिए, ये चाहे जैसे दें।
आप लोग देख सकते हैं कि ये मजदूर किस तरीके से आक्रोश में आ, बात कर रहे हैं क्योंकि इनके घर में जो परिस्थिति है अभी ठीक नहीं है और जिसके कारण जो पैसा रुका हुआ है वो मिलने की बहुत ही कम आशा है। फिर भी ये लोग को आंदोलन जो बहुजन कामगार यूनियन द्वारा चल रहा है देखते हैं कि अब इंसाफ कब तक मिलेगा। और यहाँ पे कुछ लोग आए हैं जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि सभी लोग मुसीबत में हैं। आगे जो खबर मिलती है मैं आपको देता हूँ तब तक के लिए नमस्कार।